वाक्य एक परंतु उसके ध्वन्यर्थ अनेक है। अभिधा अर्थ एक है। अभिधा कहते हैं साक्षात संकेतित अर्थ को कहते हैं अभिधा। जहां किसी शब्द का साक्षात कोशगत अर्थ निकलता हो, डिक्शनरी का अर्थ निकलता हो, उसका नाम है अभिधा। लक्षणा कहते हैं वहां जहां पर तीन शर्तें हों, मुख्य अर्थ में बाधा हो तब मुख्य अर्थ से संबंधित रूढ़ी या प्रयोजन से कोई अन्य अर्थ ले लिया जाए, उसका नाम है लक्षण। मुख्यार्थ बाधे तद योगे रूढ़ितोथक प्रयोजना अन्योर्थो लक्ष्यते यत्सा लक्षणारूपिता क्रिया। मुख्य अर्थ में बाधा होकर, पहली शर्त मुख्य अर्थ में बाधा, फिर मुख्य अर्थ से संबंधित कोई दूसरा अर्थ लिया जाए और जो अर्थ लिया जाए वो या तो रूढ़ी के अनुसार हो या प्रयोजन के अनुसार हो। जैसे वो कार्य करने में बड़ा कुशल है। अब कुशल शब्द का अर्थ क्या होगा? कुश को लाने में जो चतुर हो उसका नाम कुशल। परंतु यहां पर कुश का कोई मतलब नहीं है, वो रसोई करने में बड़ा कुशल है, यहां पर कुश का क्या मतलब? वो वीणा बजाने में बड़ा कुशल है, नृत्य में बड़ा कुशल है, यहां पर कुशल का क्या अर्थ? कुशल लाती तो कुशला है। भाई कुश को लाने में भी बड़ी चतुराई चाहिए। कुश को यदि कोई उंगली से पकड़ करके तोड़ेगा तो कुश की धार इतनी तेज है उसकी दोनों ओर की कि हाथ कट जाएगा, खून निकल आएगा। तो जो कुश को लाने वाले हैं, जो चतुर व्यक्ति हैं, वो कुश को हाथ में लपेट करके फिर कुशोत्पाटनी के अमावस्या के दिन अस्त्राय फट ऐसा कहकर के, फट फट ऐसा कहकर के फिर उखाड़ेंगे तो वो कुश जो है वो जड़ से उखड़ करके पूरा चला आएगा और हाथ में लगेगा नहीं। तो कुश को लाना हर एक की बात नहीं है, बस की। परंतु कुशल शब्द उसका कुश के साथ में कोई संबंध नहीं रहा, केवल चतुराई के साथ में संबंध हो गया। तो कुशल शब्द रूढ़ हो गया चतुर के चतुर के अर्थ में, उसका जो शब्दार्थ है वो शब्दार्थ कहीं चला गया। इसी तरह से वो बड़ा प्रवीण है। प्रवीण किसको कहेंगे? बोले जो बीड़ा बजाने में बड़ा कुशल, परंतु रसोई करने में भी तो प्रवीण हो सकती है बहू। तो वहां पर प्रवीण का बीड़ा के साथ में रसोई का कोई संबंध नहीं है, परंतु प्रवीण शब्द रूढ़ हो गया चतुर के अर्थ में, तो इसको हम कहेंगे रूढ़िगत अर्थ। प्रवीण कुशल ये रूढ़ी के अर्थ हो गए। इसी तरह से प्रयोजन के आधार पर भी अर्थ निकाला जा सकता है। जैसे उसका घर गंगा के किनारे है, गंगायाम घोषा। अब यहां पर जब ये कहा गया गंगायाम घोषा, तो गंगा शब्द का अर्थ गंगा की धारा न होकर के गंगा के किनारे होगा।
गंगायाम घोष का मतलब है गंगा के किनारे उसका घर है, परंतु एक प्रयोजन भी सिद्ध हो रहा है। गंगा कहने से पता लग रहा है कि उसका घर बड़ा शीतल है, पवित्र है। तो शैत्य पावनत्व ये प्रयोजन भी गंगा शब्द के द्वारा सिद्ध हो रहा है। गंगा शब्द का मुख्य अर्थ में बाधा हुई, माने धार में, प्रवाह में किसी का घर हो नहीं सकता है, तो गंगायाम का अर्थ गंगा की धारा न होकर के गंगा का किनारा लिया। तो मुख्यार्थ बाधा होने पर कहीं दूसरा अर्थ लिया गया और दूसरे अर्थ में कहीं रूढ़ी और प्रयोजन भी है। प्रयोजन क्या है कि उसका घर बड़ा पवित्र है, बड़ा शीतल है। तो यहां पर वो शैत्य पावनत्व रूपी जो धर्म धर्म है वो भी प्रकट हो रहा है। तो यहां पर ये सखागण लक्षणा के द्वारा अर्थ नहीं ले रहे हैं, बल्कि व्यंजना के द्वारा अर्थ ले रहे हैं। गंगा के तट पर घर है, ये तो हुई लक्षणा, परंतु घर बड़ा पवित्र है, ये हो गई व्यंजना, ये ध्वनि। गंगा माने यमुना की धारा, ये हो गई अभिधा। धारा न होकर के गंगा का तट, ये हो गया लक्षणा, और घर पवित्र है, ये हो गई व्यंजना। एक ही वाक्य में तीनों चीज आ गई। उसका घर गंगा में है, इसका अर्थ गंगा की धारा, बोले ये नहीं हो सकता है, तो धारा अर्थ ग्रहण करना ये हो गया अभिधा। धारा के स्थान पर गंगा तट, ये हो गई लक्षण, और घर पवित्र है, शीतल है, ये जो भाव प्रकट हो रहा है ये हो गई व्यंजना। तो यहां ध्वनि के द्वारा बहुत से अर्थ निकलते हुए चले जा रहे हैं और उन ध्वनि के अर्थ को ही प्रकट कर, कर रहे हैं। तो श्री कृष्ण गतोस्त मर्का, इसकी तरह से वनम एति मुकुंदा, मुकुंद वन में आ रहे हैं, इसका अर्थ अब बटवा पटलई सुभाषिषम पृषतई शांत ऋचाभ मंत्रतई अभिषिंचतो। जितने भी ब्राह्मण बालक थे उन ब्राह्मण बालकों ने इस शब्द का अर्थ क्या सुना? वन में एति मुकुंदा, मुकुंद वन में जा रहे हैं। अब जितने भी ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण बालक, वे इसका अर्थ क्या निकाल रहे हैं कि बटवह, अरे ब्रह्मचारियों, पटलई सुभाषिषाम पृषतई, तुम सुंदर आशीर्वाद देते हुए, पृषतई माने सुंदर जल के छींटे देते हुए, पृषित माने जल के बिंदु, उनसे युक्त होकर के शांत ऋचार मंत्र मंत्रतई, शांति की जो ऋचा है वो शांत पाठ करते हुए, ऋचाओं को बोलते हुए अभिषिंचतो, अब कृष्ण के ऊपर तुम जल के छींटे देते हुए विराजमान हो। सुंदर मंत्र बोल करके कृष्ण के ऊपर ऋचाओं से पवित्र जो मंत्र हैं उन मंत्र से छींटा देते हुए विराजमान हो और उनके मार्ग को पवित्र करते हुए तुम मार्ग को प्रशस्त करो। दर्भ पाणय, अपने हाथ में कुश लेकर के अभिषिंचतो, तुम उनको अभिषिंचित करो। तो बटुआ माने अरे बटुजनों पटलई सुभाषिषाम, सुभाषिषों के समूह से पृषतई शांत ऋचा मंत्रतई, और शांति की जो ऋचाएं हैं उनके उनका पाठ करते हुए अभिमंत्रित जल की बिंदुओं के द्वारा अभिषिंचत दर्भ पाणय, कृष्ण के ऊपर जल के छींटे दो। हरिम अग्रे अभजताश निर्वृतम, और श्री हरि आ रहे हैं इसलिए निर्वृतम परम आनंद हो आनंदित होकर के भगवान का तुम दर्शन करो, हरि का दर्शन करो। ये ब्राह्मणों के लिए अर्थ हो गया। अब पितरों के लिए क्या अर्थ हुआ? वाक्य एक ही है, वही वनम एति मुकुंदा। इस वाक्य का पितरगणों ने क्या अर्थ लिया कि श्री पर्जन्य महाराज जो आकाश में बैठे हुए नंद बाबा के पिता पर्जन्य जो आकाश में बैठ करके श्री वरीयसी कन्हैया की दादी जी, उन दादी जी के साथ में कन्हैया के बाबा श्री पर्जन्य जो आकाश में विराजमान हो रहे हैं, वे अर्थ क्या ले रहे हैं कि नए बल्लभ माम बलाद इतः निज नत्तुर मुख पंकजामृतई शिश्री करवाण लोचने यद ते जीवित मेव नोत्सहे। वे श्री पितामह पर्जन्य महाराज उस समय कह रहे हैं कि नए बल्लभ, कि अरे गोप, कोई उनका सेवक है, उस सेवक से कह रहे हैं, पितरगण जो हैं वे कह रहे हैं कि नए बल्लभ माम बला देता है, कि अरे गोप मुझे जल्दी से यहां से ले चल। निज नप्तुर मुख पंकजामृतई, मैं अपने नाती के मुख पंकज का दर्शन करना चाहता हूं। बाबा कह रहे हैं कि मैं अपने नाती के मुख का दर्शन करना चाहता हूं, ये पर्जन्य महाराज कह रहे हैं। तो निज नप्तु माने अपने नाती के मुख पंकजामृतई, उसके मुख पंकज के अमृत से, मुख पंकज की शोभा से शिश्री करवाण लोचने, मैं अपने नेत्रों को शीतल करूंगा। यत्र ते जीवित मेव नोत्साहे, हाय कृष्ण का मुख दर्शन किए बिना मैं जीवित ही नहीं रह सकता, ऐसे भी कह रहे। अब जितनी भी प्रियागण हैं उनके सामने जब ये वचन प्रियागणों ने सुना कि वनम एक मुकुंदा, तो प्रियागण क्या कह रही हैं कि रचियान मिशम विशारदे, जरती वंचकम अंचकम मुदा निवृतेन पथा भजे बने प्रिय संकेत कुंज मंदिरम। देख श्याम सुंदर अब वन में आ रहे हैं, तो अब हमारा काम भी ये है कि रचयान मिशम, तू चिंता मत कर। सखी यूथेश्वरी से कह रही है कि अरे सखी तू चिंता मत कर, रचयान मिशम, हम कोई न कोई मिशम माने छल अवश्य रचना करेंगे। मैं ऐसी योजना बनाती हूं तो तुझे चिंता करने की जरूरत ही नहीं है। मैं ऐसी योजना बनाती हूं कि तुझे श्याम सुंदर से मिला दूंगी, और श्याम सुंदर से मिलाने के लिए किसी को भी पता नहीं लगेगा। तो रचयानि विषम, मैं ऐसा छल ऐसी योजना करती हूं हे विशारदे हे चतुरे कि जन जरती वंचकम, जिससे सासू जी वंचित हो जाए, वृद्धा जिससे वंचित हो जाए, हम कब कहां गई उनको पता ही नहीं लगेगा। अंचकम मुदा, और जो मोद को प्राप्त करने वाला है, अंचकम मुदा आनंद जो है उसको प्रदान करने वाला है, ऐसे हम कोई छल को करेंगे। निर्वृतेन पथा भजे बने, अरे सखी हम निर्वृत मार्ग से, छिपे हुए मार्ग से अभी वन में जाती हैं और प्रिय संकेतित कुंज मंदिरम, प्रिय संकेतित कुंज मंदिर में अभी हम गमन करती हैं। इसी समय सखी किम करवई रवई रवई धृत तरशा हरि गोपुरोदितई बलवीम अधिरोढ़मप्यहम न दधे स्पंद बपुर समर्थता। अब श्री राधा रानी क्या कहने लगे? श्री राधा रानी कह रही हैं, कोई सखी कह रही है, बोले अरे सखी देख श्याम सुंदर जा रहे हैं, अपन जल्दी से बलभी पर चढ़ करके श्याम सुंदर का मुख दर्शन करें। उस समय श्री किशोरी जी कह रही हैं कि सखी किम करवई, अरे सखी तू बता मैं क्या करूं क्या करूं। रवई अवैधित तरशा, रवई माने इस वचन को सुन करके कि वन में मुकुंदा, इस वचन को सुन करके अवैधित तरशा, जिसके हृदय में तरशा माने प्यास अत्यंत अत्यंत बढ़ गई है, ऐसी मैं क्या करूं क्या करूं। हर गोपुरोदितई, अरे सखी श्री श्याम सुंदर गोपुर उनके पास में आ गए हैं और गोपुर पर चढ़ करके मैं कैसे श्याम सुंदर का दर्शन करूं।
बलभी के ऊपर चढ़ करके, अटारी पर चढ़ करके, अटा पर चढ़ करके मैं श्याम सुंदर का कैसे दर्शन करूं। हर गोपुरो देता ही श्री कृष्ण तो प्यारे तो इस समय गोपुर माने सिंहपुर के सामने पहुंच रहे हैं। बलभीम अधिरोम अप्यहम, मैं आज बलभीम माने इस अटारी के ऊपर, हाय मुझ पे तो चढ़ा नहीं जा रहा है। उत्सुकता में इतनी हाथ पांव फूल गए हैं। श्री किशोरी जी कह रही हैं, बोले अरे सखी मैं बलभीम पर चढ़ने में समर्थ नहीं हूं। बलभीम अधिरोढ़ुम अप्यहम न दधे, मेरी सामर्थ्य नहीं है। स्पंद बपु समर्थता, मेरा शरीर स्पंद बपु कांप रहा है। और आज समर्थताम, आज मेरे हृदय में समर्थता न दधे, मैं सामर्थ्य को धारण नहीं कर पा रही हूं। ऐसे एक ही वाक्य, परंतु एक ही वाक्य को जिन्होंने भी सुना वे सब के सब अपूर्व रूप से व्याकुल हो रहे हैं। अब कोई सखी यूथेश्वरी के श्रृंगार को कर रही है, उस श्रृंगार को भी हटा करके यूथेश्वरी कह रही है, बोले अरे सखी तू श्रृंगार विंगार छोड़, कहीं ऐसा ना हो श्याम सुंदर निकल जाए और तू श्रृंगार करती रह जाए। अल कई अलम अत्र संस्कृतई, अलकों को सजाने की जरूरत नहीं है। मधुरोप्यस्तो मनाव्रतम, आज मेरा वक्षस्थल भी अपे अस्तो तमाम अनावृतम, मेरा वक्षस्थल उसमें मैंने अभी आभूषण धारण किए हैं कि नहीं, मेरा पल्लू कहां जा रहा है, इसकी भी चिंता छोड़, इसकी भी चिंता छोड़। सकृत अप्यवलोक्य माधवम, इस समय माधव का एक बार दर्शन करूं। सखी जीवे हम इतो विमुंचमाम, मैं जीवित हो जाऊंगी। अरे सखे मुझे छोड़ दे छोड़ दे, प्यारे का दर्शन कर दे। तो ऐसे एक ही वाक्य उसको जितने लोग सुनते हैं उन सब के द्वारा अलग अलग ध्वनि अर्थ निकलता है। यही है ध्वनि कि जहां पर मुख्यार्थ न होने पर भी, लक्ष्यार्थ न होने पर भी, जो मुख्य और माने अभिधा और लक्षणा इनसे भिन्न अर्थ को जो प्रकट करे उसका नाम है व्यंग्यार्थ। उस व्यंग्यार्थ को प्रकट करते हुए विराजमान। अब कोई कोई विद्वान ये कहते हैं कि व्यंग्यार्थ में भी यत्पर शब्दार्थ शब्दार्थ, तात्पर्य अर्थ एक अलग से लेना चाहिए, परंतु कुछ लोग कहते हैं तात्पर्य अर्थ की आवश्यकता नहीं है, व्यंग्यार्थ के द्वारा ही सब निकल जाएगा। परंतु पौराणिक जन ये विशेष रूप से कहते हैं कि नहीं, तात्पर्य अर्थ जो है वो तात्पर्य अर्थ को भी ग्रहण। तो यहाँ पर ये तात्पर्य अर्थ ही प्रकट किए जा रहे हैं, जिसका जैसा परिवेश उसके हिसाब से वही अर्थ ग्रहण करते हुए वो विराजमान हो रहा है। ऐसे श्री कृष्ण की गोचारण करते समय जो दर्शन करने की उत्सुकता, उस उत्सुकता का यहाँ वर्णन कर रहे हैं। तो आज विरह नामक अयोग नामक जो भाव है, उस अयोग भाव में उत्सुकता नामक संचारी भाव का यहाँ विशेष रूप से वर्णन किया जा रहा है। माने श्री कृष्ण के प्रेम के दो भाग हैं, एक भाग है योग, एक है अयोग। अब यहाँ पर अयोग की स्थिति में जो उत्सुकता है, उस उत्सुकता का विशेष रूप से यहाँ ये वर्णन चल रहा है। अब श्री ठाकुर जी जैसे आप पहुंचे, यशोदा जी कन्हैया को रोक करके अब जैसे कन्हैया की रक्षा करेंगे, कन्हैया को नृसिंह यंत्र, राखी, रक्षा तिलक, इनके द्वारा कन्हैया की रक्षा करते हुए वात्सल्य को प्रकट करेंगे, उस भाव को और श्री यशोदा की जो प्रीति है उसको आगे प्रकट करेंगे। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की गोविंद जय जय गोपाल जय जय गुरुमंद मतिर्दयांद्रा तुलसी काननम यत्र यत्र पद्मवनानि च पुराण पठनम यत्र तत्र सन्निहितो हरिः पूर्वान्धे धेनुमिंदै विपिन मनसुतम गोष्ठ लोकाभिजातम कृष्णम राधाप्तिलोलम तदभिप्सुत कृते प्राप्त तत्कुंड तीरम राधां चालोक्य कृष्णं कृतगर्हगमनाम आर्यार्कार्चनायै दृष्टां कृष्ण प्रवृत्तियै प्रहृत निज सखी वर्त्म नेत्रां स्मरामि। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय। परम मंगल श्रीमद् कृष्ण भावनामृत महाकाव्य तदनंतर्गत श्री पूर्वाह्न लीला में श्री श्याम सुंदर जैसे गैया चराने के लिए जा रहे हैं, उस लीला का श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद मानसी स्मरण करते हुए साधकों को उस लीला का लोभ उत्पन्न करते हुए लीला दर्शन की अभिलाषा उनके हृदय में उत्पन्न कर रही हैं और सेवा श्री किशोरी जी की जैसे की जाए, श्याम सुंदर की जैसे की जाए, उस लीला का वे चिंतन करते हुए विराजमान। तो लीला चिंतन में ये श्री श्याम सुंदर के वृंदावन में गैया चराने जाने की लीला का यहाँ पूर्वांध लीला में यह अपूर्व से गायन किया जा रहा है। श्री किसी गोप ने ये घोषणा की कि श्री मुकुंद वन को जा रहे हैं। अब इस वाक्य को जितने लोगों ने सुना अपने अपने भाव के अनुसार तात्पर्य अर्थ में उतने ही अर्थ सबने अलग अलग लगाए। जैसे काव्य प्रकाश में गतोस्तमर्कः, ये जो वाक्य है, इस वाक्य का जितने भी श्रोता हैं वे अपने अपने हिसाब से अलग अलग अर्थ लगा रहे हैं। विद्यार्थी कह रहा है कि अब पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, गुरुजी पढ़ाई बंद करो। ब्रह्मचारी कह रहा है कि अब हमें सायंकालीन अग्निहोत्र करना है, गतोस्तमर्क का अर्थ उसके लिए ही होगा। अभिसार का ये कहेगी कि जल्दी से अपने काम को दूर करके मैं अपने प्रिय से मिलने के लिए चली जाऊं। ग्वालिया ये कहेगा कि जल्दी से गोदोहन का जो कार्य है वो पूरा कर लिया जाए। वाक्य है एक, सूर्य अस्त हो रहा है, परंतु पात्रों के अनुसार, परिवेश के अनुसार उसके अर्थ सब जगह अलग अलग। ऐसे ही किसी गोप ने जब ये घोषणा की, ये सूचना दी कि श्री कृष्ण आज वन को पधार रहे हैं, इस घोषणा का जितने भी श्रोता हैं उन श्रोता अलग अलग अर्थ ले रहे हैं, सब व्याकुल हो रहे हैं। और पूर्व प्रसंग में ये कह आए कि श्री यशोदा जी रोहिणी जी के साथ में श्री तुंगी जी, श्री पीवरी जी, श्री कोवलिया जी, श्री अतुल्या जी और जितनी भी अंबिका किलांबा प्रभृति धायगण, श्री जितनी भी ब्रज की वात्सल्यवती गोपिकागण, उन वात्सल्यवती गोपिकागणों को संग में लेकर के श्री यशोदा एकदम व्याकुल हो रही हैं। जैसे प्रोषित भर्ता भर्तिका की जगह की तुलना में प्रवत्सित भर्तिका, उसकी वेदना ज्यादा होती है, वो ज्यादा हृदय को चुभती है। पति चला गया उसकी अपेक्षा पति जा रहा है, उस समय की जो वेदना है वो कहीं अधिक मार्मिक होती है।
वो उसी मार्मिकता का यहां विशेष रूप से वर्णन कर रहे हैं। तो पुरोहित भरत का जो जिसका पति परदेश चला गया है उसकी वेदना तो कहीं हृदय को छूती ही है, परंतु उससे भी ज्यादा जो बिछुड़न के क्षण हैं वे ज्यादा मार्मिक होते हैं, ज्यादा हृदय को कहीं छूने वाले होते हैं। इसी तरह से श्री कृष्ण जब गैया चराने के लिए जा रहे हैं उस समय इन ब्रज गोपिकागणों को, श्री यशोदा को जो पीड़ा हो रही है, जो व्याकुलता है, वो व्याकुलता, बिछुड़न की जो व्याकुलता, वो नई नई व्याकुलता अत्यंत अत्यंत हृदय को छू लेने वाली है, हृदय को व्याकुल हृदय में प्रभाव डालने वाली अतिशय होकर के विराजमान। और श्री यशोदा जी कन्हैया को उस समय छाती से लगा करके कह रहे हैं कि हाय हाय, इन ब्रजराज को क्या हो गया जो मेरे पुत्र को ऐसे कठिन गोचारण के कर्म में ये प्रवृत्त कर रहे हैं। बयालीसवें श्लोक में, सातवें सर्ग के बयालीसवें श्लोक में पूर्व प्रसंग में कह आए थे कि अरुणाब्ज दलश्रेणी क्वते सुकुमार विमले पदोस्तले, बोले कहां तो लाल कमल के समान तेरे सुकुमार चरण तल और कहां तृणकंटक शर्करा किता कौन सा कानन भूमि एशियाम। बेटा तू कहां जा रहा है, वो तृण कंटक शर्करा इनसे युक्त वन की वो भूमि जहां तू जा रहा है, अरे वो भूमि क्या तेरे चरणों को चलने के लायक है क्या? कितने कोमल तेरे चरण, अभी पांव में कांटा लग जाएगा, हाय कैसी हो। यशोदा एकदम विह्वल हो रही है, एकदम भावुक हो रही है। श्री यशोदा जी कह रही हैं कि हाय हाय मृगनाभ रसोक्षता क्वते नवती नीता प्रतिमेव हातनु कौन सूर्य करा इमे प्रतिक्षण वर्धिष्णुतमा विशोलवणा। तैतालीसवां श्लोक है। श्री यशोदा व्याकुल हो रही है। ये रस की एक अपूर्व रीति है कि विरह में कभी तो विरही को जैसा मेरे हृदय का भाव है ऐसा सारा संसार दिखता है, जैसे मैं रो रही हूं ऐसे सारा संसार रो रहा है। कभी तो ये भाव आता है और कभी ये कि हाय मैं तो रो रही हूं और ये संसार हंस रहा है, ऐसा क्यों हंस रहा है। लोक काव्य में बारह मासा षड ऋतु वर्णन, इनके लोक काव्य को देखें तो वहां पर लोक काव्य में ये दोनों ही पद्धति, लोक संस्कृति का भी वर्णन, जैसे होली का अवसर है, वो कह रहे हैं, बोले हाय देखो सारी गोपी चाचर खेल रही हैं, आनंद से होरी खेल रही हैं, और मैं यहां प्यारे के वियोग में जलती हुई विराजमान हूं। तो विरोध, संसार में तो आनंद है, मेरे हृदय में यहां पर पतझड़ हो रहा है। तो कभी सब जगह बसंत तो मेरे हृदय में पतझड़, ये विरोध दिखेगा। कभी हाय मुझे ऐसा लगता है कि जैसे होरी नहीं लगाई गई है, मानो मेरे हृदय में ही होरी लगा दी गई है, ये साम्य। तो कभी साम्य कभी वियोग, इन दोनों ही पद्धतियों में प्रकृति के और समाज के संपूर्ण उत्सव के साथ में संगति बैठाते हुए चलना, कभी विसंगति को प्रकट करना और कभी संगति को प्रकट करना, ये दोनों जैसे परम परम कल्याण में होकर के विराजमान रस की पद्धति है। इसी प्रकार यहां पर भी रस की पद्धति में श्री यशोदा जी वो कहीं विसंगति दिखाते हुए वर्णन कर रही हैं कि कहां तो कन्हैया बेटा तेरे कोमल चरण और कहां वृंदावन की कठोर भूमि, हाय तू क्यों जा रहा है वहां। ये विसंगति उसको दिखा रही है। प्यारे, अरे बेटा तेरा, अरे प्रिय, अरे बेटा प्रिय क्या कृष्ण, मृगनाभ रसोक्षता क्वते नवनीत प्रतिमेव हा तनु, तेरा तनु तेरा श्रीअंग कैसा है, मानो मृगनाभ रस, कस्तूरी मृग के नाभि से निकाला गया जो कस्तूरी, उस कस्तूरी का मर्दन किया हुआ जैसे तेरा शरीर हो। जैसे कस्तूरी नीले रंग की होती है, काले रंग की होती है, नीले रंग की होती है, ऐसे तेरे अंग की कांति भी कस्तूरी के समान, मृग मद के समान नील कांति तेरी विराजमान है। तो मृग नाभि रस माने कस्तूरी, मृग की नाभि से उत्पन्न होने वाला जो रस है उससे उक्षता तनु, तेरा श्रीअंग उक्षित होकर के माने लिप्त होकर के विराजमान, कस्तूरी का लेप किया हुआ जैसे शरीर। अब कस्तूरी का लेप नहीं किया गया हो तब भी तब भी श्री कृष्ण के श्रीअंग की कांति वो कस्तूरी की जैसी है। तो स्वाभाविक रूप में भी नील कांति होकर के तू विराजमान, और फिर श्रृंगार कराते हुए कस्तूरी का लेप भी तेरे ऊपर किया हुआ है। दोनों ही तरह से कस्तूरी के रस से उक्षित तेरा शरीर है।
उक्षण कहते हैं ऊपर से जहां छिड़काव किया जाए उसका नाम उक्षण। मीमांसा में मार्जन, प्रोक्षण और उक्षण ये तीन अलग अलग क्रियाएं हैं। जहां उत्तान पाणी हथेली ऊपर की तरफ आए उसका नाम है मार्जन। आप उष्टांग हुआ ये मार्जन है। उत्तान पाणी होकर के जल के छींटे लेना उसका नाम है मार्जन। जहां अध पानी होकर के जल के छींटे दिए जाएं उसका नाम है प्रोक्षण। मार्जन, प्रोक्षण। अभ्युक्षण उसको कहेंगे हाथ में जल लेकर के, मुट्ठी में जल लेकर के मुट्ठी से जल डाला जाए उसका नाम है अभ्युक्षण। ये तीनों अलग अलग क्रियाएं हैं, मार्जन, प्रोक्षण, अभ्युक्षण। यहां पर कह रहे हैं कि मृगनाभ रसोक्षता, जो कस्तूरी का चंदन और कस्तूरी उनके रस से जैसे उक्षित तेरा श्रीअंग है। किसी ने यों ही पूरा पूरा अंग उसके ऊपर कस्तूरी में कस्तूरी के रस उससे नहला दिया हो, उससे छींटा दे दिए गए हो, ऐसा तेरा श्रीअंग अपूर्व रूप से विराजमान। नवनीत प्रतिमेव हातनु, तेरा शरीर माखन के समान परम कोमल होकर के विराजमान। हाय, ये शरीर क्या वृंदावन में विचरण करने लायक है क्या? गैयाओं के पीछे दौड़ भाग करने लायक है क्या तेरा ये शरीर? कौन सूर्य का इमे प्रतिक्षण वर्धिष्णुतमा, कहां तो ये माखन के समान कोमल तेरा शरीर और कहां ऊपर से बेटा हाय कैसी तेज धूप पड़ रही है। अब माखन को तो यदि कहीं शीतल स्थान पर रखा जाएगा तब तो वो ठीक रहेगा, और यदि माखन को धूप में रख दिया जाए, आंच के ऊपर रख दिया जाए, वो तो पिघल जाएगा। ऐसा तेरा कोमल शरीर, और वो कहां कौन सूर्य कला इमे प्रतिक्षण वर्धिष्णुतमा, ये सूर्य की किरणें जो प्रतिक्षण वर्धिष्णुतमा अपने तेज को बढ़ाती हुई विराजमान हो रही हैं, कहां ये सूर्य की किरणें। विषोद्भणा, जो विष को ही आज उगलती हुई विराजमान है, विष के समान पीड़ा देने वाली है, कहां ये सूर्य की किरणें। बेटा धूप में काय को जा रहा है? अरे गैयाओं को संभालने के लिए अपने यहां पर बहुत से गोप हैं, वे गैयाओं को संभाल लेंगे क्या? तेरे बिना गैया जाएंगी नहीं क्या? तू क्यों इतना जिद कर रहा है कि मैं गैया चराने के लिए जाऊंगा, मैं गैया चराने के लिए जाऊंगा? ऐसी जिद मत कर, जिद मत कर। तो मृगनाभि मन कस्तूरी, उसके रस से उक्षित माने भीगा हुआ, कहा तो तेरा शरीर जो कि नवनीत प्रतिमे, मानो माखन की बनी हुई कोई प्रतिमा हो।